आसकार मैं एक बार फिर आपके भी ट्रॉक्टर चितेयन कुमार्ट एर्टीक मास्टर जैसा कि हम भी डिसकस कर रहे हैं वाटर साल्वल व्यटामिन बी कांप्लेक्स, व्यटामिन हैं जो को हम नायसीन के नाम से चानते हैं जो कि हम ब्रीफ में बात करेंगे, हमारे नोट्स से नायसीन विटामिन, निकोटीनिक एसिड और विटामिन B3 इसको हम B3 के नाम से भी जानते हैं, निकोटीनिक एसिड नायसीन के नाम से जानते हैं, दिस इज बी कामप्लेक्स, वाटर सालबल विटामिन और बेस्ट शेवर्स इज लीवर, लीवर और किडनी, मीट और पॉल्ट्री, जो भी पॉल्ट्री प्रोड़क्ट्स हैं, जैसे एक्स हैं, पॉल्ट्री जो चिकन, मीट है, उससे जो है, इसका बेस्ट शेवर्स है, विटामिन B3, नायसीन से, और फिस, फिस से बहुत नायसीन मिलता है, इसकी जो कमी से जो रोग होता है, उसके बारे मैं डिसकस करेंगे, डिफिसंसी, डिफिसंसी है विटामिन B3, विटामिन B3, डिफिसंसी है विटामिन B3, इस पिलेग्रा, और पिलेग्रा इस करेक्टराइज भाई 3D, जो 3D होता है, तो इसकी कमी से जो रोग होता है वो एक तो डाइरिया होता है डाइरिया हो जाता है जिस मरीज के अंदर बीधरी की कमी होती है डाइरिया अंडर्मेटाइटिस एक तरह की इसकिन की बीमारी होती है इसकिन में प्रावलम हो जाती है और डिमेंटिया यह जो है बीमारिया हो जाती है साथी साथ जो है Glossy Ties and Stomatitis एक तरह की बीमारी होती है वो हो जाती है इसकी कमी से तो इसको जो है भरपूर मातरा में लेना चाहिए जो की Paltry Products, Fish, Ligmas and Ground Nut, Kidney Liver से ये प्राप्थ होता है साथी साथ अब हम बात करेंगे requirement की जो human body में इसका requirement है vitamin B3 का requirement है वो जो है 50 mg per body weight daily इसको लेना चाहिए तो इसी के साथ हमें इजाज़त दीजिए किसी तरह की कोयरी होती है आप हमें comment करिए हम आपका answer जरूर देंगे साथी हो नमस्कार